हेलो प्रेंज आज की वीडियो में मैं आपको ये गेट पर दा डिजाइन कैसे बना है वो स्टेप आपको बताने वाली हूँ तो इंट तक बने रहेगा और चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखिए एक तरप का भी मेरा पूरा कमप्लीट हो चुका है और इस तरह का सीम एक दूसरा भी अमें तयार करना है तो अब हम दूसरा इसका भी त्यार करें lot takes us एक धowa गठता हुआ एक कमारा घर हो चुका है कि है आप इसे कम घर पे भी बना सकते हैं जाई पर दोड़ा हा लड़ा रगाक है। तो दिखी इस तरह से हमें फंदा लेना है और एक ही जगह से हमें निकालना है फंदा फिर थोरो थोरो से अलग जगह से भी आप निकाल सकते हैं या फिर आप एक ही जगह से निकाल सकते हैं पांच फंदा या छे फंदा में निकाल लेना है और इसकी अगर आप वीडियो और ने आपना यहां जाते हैं और मैं लाइब विडियो मे अपने में चैनल में हुआ। तो देख Johnny यहांपि धाल लेना है लगबग आप अपने हिसाब से ले लें तो यहांपि 10 यहांपिthese बारे चैन ले लना है A तो अपने हिसाब सेमेख अपकर प्रिटनी मुटाई गुली की रखनी है उतनी गुली की मुटाई रखेंगे और इसिह बांज लेंगे उसके बाद हम यहां पर दो चैन लेंगे और फिर से गुली तियार करेंगे तो इस तरह से दो गुली तियार कर लेंगे और फिर से आप चाहे तो 10 चैन पर बनाए या 15 चैन पर बनाए या फिर आप चाहे तो 16-17 पर बना सकते हैं लेकिन जितना चैन लें सब में वही चैन लेना है तो यहाँ पे भी हम 11 चैन ले लेंगे आप अपने हिसाब से चैन लें ठीक है तो इसे थूरी से दूरी पे गैपिंग 1, 2, 3, 4, 4 या 5 घर के गैपिंग पे हम यहाँ पे फिर से 5 फंदा सब घर के अंदर से निकालेंगे मतलब थोरा सा अटा करें मतलब इस तरह से 5 फंदा हम निकाल देंगे या फिर आप चाहे तो 6 फंदा निकाल लें बने देंगे और फिर से हमें यह पहला step हए जो हमें total सेम इसी तरह से कुड़ा कम्प्लीट करना इस तरह से आप जितना घर बनाना चाहे उतना बना लें दिके दूसरा घर भी इससे तरह से हम निकाला और इसे भी वीडियो में बने देगी है तो देखिए इस तरह से हमारा पहला असर गर्त में डि़ू राउंड आ बनीया रे विड्य देखिना है भी स्थार से हम इसर फैह उसरे सो प्श्रक जरेगन है और यह जो घर है वहाँ से हम देखे हरे घर से दूदू फंदा निकाल ला तो देखे यहाँ पे हमें इस तरह से बनाना है यहाँ पे हम पांच चैन ले लेंगे पहले दिखे जो हमने घर लिया है तो यहाँ पांच चैन लेंगे और हरे घर से दूदू फंदा निकालेंगे इसी तरह से एक घर के अंदर से में दूदू फंदा निकालना है दूसरे घर के भी अंदर से में दूदू फंदा निकाल लेना है तो इसी तरह हरे घर से में दूदू फंदा निकालना है और चैन लेना है दिखे कैसे इस तरह से और अगर आप में चैनल पे नए है तो प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब चूरू कीजिएगा और मैं रिगलर ऐसी वीडियो अप्लोट करते रहती हूँ तो मेरे चैनल से जोड़े रहिएगा और वीडियो अच्छी लगए हो तो लाइक सेर भी चरू कीजिएगा तो देखिए हरे खर से दुदू फंदा हमने ले लिया और हमें फिर से चैनल ले लेना है और गुली एक बना लेना है जो सेम स्टेप है तो उसे मैं बना के नहीं बता रहे हूँ त इतना करने के बाद हमें क्या करना है दूसरे वाला जो घर है इसके बीचो बीच हमें यहां पे से फंदा बनाना है देखिए इसके बीचो बीच हमें इससे बांद लेंगे और यहां से फंदा लेंगे इस तरह से यहां पर इसे बांध लेंगे और बस यहां पर हमें बांध लेना है और एक और गुली तयार कर लेना है और फिर उतना चैन ले लेना है देखें बस यहीं पर यहीं स्टेप ध्यान देना है कि जब फर्स्ट वार्ड में गुली जब सिकेंड राउन में जाएगा तो आप हमें सरिफ चैन से बांधना है, फंदा नहीं लेना है, अगर आप फंदा लीजिएगा तो अपका स्टेप गलत हो जाएगा, तो फिर डिजाइन ये पूरी तरह से त्यार नहीं हो पाएगा, तो देखे हर एक घर से दुदु फंदा लेना है, और गुली बनाएंके हमें बाहन देन करता है, और से दुद किया दाएगा, च्कोंदा प्रोड़ावात रहीं हो जाम देना है, और विर भालत है, जह जो अपका स्टेप बाहना है, जह दुदु जदा तो जहाएगा, पर लेकर विर दो एकता है, जैं एक कि अट इस विर दो जो आपका स कोे नहीं है, अगर में तो दिखें इस थे में मतलब तो टल जो है सेप ये कुरा पुरा कंप्रीट करना है तो यह से फकेन्ड फ्रदल इना है और 10 या 11 चैन लेके गुली उसमें 5 लेना है फिर गुली बना के उसमें अटेच करते जाना है तो यह हमारा सेकेंड रोगया तो यहाँ पर देखिए हमने एक स्टेप एक्स्ट्रा बना लिया है वो स्टेप मैं भी आपको बताती हूँ मैंने क्या किया है तो यहाँ पर देखिए जो हमने चैन से यहाँ पर बांदा था वहाँ पर हमने पांच फंदा जो सुरू में हमने घर बनाते वक्त जो किया था वही पर करना है तो दिखिए करना क्या है यह स्टेप एक देख लिजेगा तो आपको समझ में आजाएगा कि मैंने क्या किया और यहां से मारा नया घर भी बनके दे दिवा है तो दिखिए यहां पर क्या करना है सबसे पहले जब हम सिकेंड राउंड में आएंगे तो हमें धागा को कट कर लेना है और उन कट करने के बाद हमें इसे जहां पर जोइन था दोनों सुरू में वहां पर हमें वहां उसी घर चेंपे पांच फंदा निकालना है और दो गुली दस चेंड दो गुली फिर दस चेंड इस तरह से बराना है तो देखिए यहां पर फंदा निकालना हमें दूसरा फंदा ठीक है इसे तरह से में पांच फंदा निकालना है देखिए इस तरह से पांच फंदा हो गया हमारा अब यहां पर हमें फिर से एक चेंड लेना है दस चेंड लेना है यहां फिर आप देख सकते हैं यहां आप से घटाना शुरू करना है क्योंकि यहां पर हमारा लास्ट घर था तो हम बढ़ाएंगे ने और फिर जैसे हमने सुरू में आपको बताया था वैसे हम यहां पर हरे घर से दुदू फंदा लेना है और जैसे सिकेन स्टेप में किया था से वही स्टेप फॉलू करना है झाल करना है झाल करना है झाल करना है झाल झाल सेन एक हे स्टेप है बस उसी को रिपीट करके कि टोटल गेट पर्दा बनाया गया है तो देखे इस तरह से ये बना पहला इस्टेप जो हमने बनाया था और यह हमाया दूसरा इस्टेप भी रेरी हो रहा है इसमें भी हमने वही किया है तो हरे घर से दस दस लेके डबल डबल और यह गुल्ली बनाके उसमें हमें बांद लेना है तो देखिए ये स्टेफ मैं तूटल आपको अच्छे से बता रहे हूँ देखिए इसमें ये रेदी हो चुका है तब देख सकते हैं किस तरह से जब भी साइड में हमारा मतलब दो दो घर ले लेंगे तो देखिए इसी तरह से बन गया है और अब मैं आपको बताती हूँ लास स्टेफ इसमें का जो बचा हुआ है देखिए इहाँ पर कितना घर बना हुआ है एक दो तेनी चार पांच भानच छे घर पे बना हुआ है और ये घरते हुए पास घर आया है, फिर चार घर आया है, तेम, दो, एक, तो इस तरह से ये बनेगा, इस टेप में कुछ भी नहीं है, सेम दो ये स्टेप है, जिससे बार-बार रिपीट किया गया है, तो यहाँ पे देखे, यहाँ पे एक घर बचा हुगा है, वो घर अब ह समझ में आ जाएगा, तो देखी, यहाँ पे हमें गुली त्यार कर लेनी है, उसके आरिए, यहाँ से देखे, पांच फंदा हमें लेना एक ही जगह से, इसी तरह से लिया गया है, दोस्तों और भी अगर आप ऐसे वीडियोज देखना चाहते हैं, तो हमें कमेंट्स चरूर करें, और मैं ऐसे वीडियोज आप लोग के लिए लाती रहूंगी, ताकि आप पसाने से ब यहाँ पर आड़ करने के लिए हम इसके अंदर से भी पांच फंदा लेंगे, और जब हम इसे पल्टेंगे तो उस घर से भी हमें पांच डबल-डबल करके हर एक घर से दो-दो फंदा निकाल लेना है हमें, आप चाहे तो इसमें टोमैटो की चगर पर आप चाहे तो इसमें फ्लावर्स भी एड़ कर सकते हैं, आप इसे अलग लूपी दे सकते हैं अपने हिसाब से, तो देखें, और जब हम इसे पल्टेंगे यहाँ पर चैन एक गुल्ली लेंगे, फिर यहाँ पर हमें इसे करीच बादना है, तो यहाँ बांदना है तो हम इसे बांद लेंगे प्र daíशन फिर दे गुल्ली बनाएंगे और चैन लिएगे और फिर से हरे गार्से दो diffुप बंदा लेलें इसके गार्जोब लेσιे Scottish अमेमें उनको कट कर लेगे लेंगे, तो इसी तरह से हमें और भी कर झाल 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 तो देखें यहाँ पे टोमेटो जो बना हुआ है इसके स्पेशल वीडियो भी मैंने लाइब में बताई थी आप लोग के साथ सेर किया था तो अगर आप इसे और भी अच्छे से देखना चाहते तो मेरी लाइब वीडियो में भी जाके इस गेट परदा को देख सकते हैं उस टोमेटो बनाने में कुछ भी नहीं है हर घर से आप अपने हिसाब से दो तीन या चार चैन छे पांच चैन हर एक घर से निकाल कर उसे लाज पर बांद लेना है तो टो मेटो में लाइब क्लास में दो तीन तरीके से बनाना बताएं तो आप जरूर उस वीडियो को तकि आप असाने से बनाता है तो आप देखिए बहुत हीजी है आप देखके भी असाने से सीख लेंगे असे पन्म एटन तो आप तकित अपके लाजी कि व जरूर ले है। झाल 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 तो देखी इस तरह से हर जहां जहां पर हमने दस्तास गर लिया था उन सारे चीजों में हमने ट्रोमेट्रो तयार कर लिया और इस सैड भी हमें बना लेना है और आप देख सकते ही कितने इच्छे सी इस सेट वो चुकी है और इसकी बाद हम इसमें लड़ी बनाएंगे तो इस इस सेट का भी बचा हुआ है तो सेट का भी हम कंप्लीट कर लेना है और इसमें लड़ी हमें लगा लेना है आप चाहे तो अपने हिसाब से लड़ी लगा या फिर आप इसे इस तरह भी छोड़ सकते तो यह भी हमारा एक डिजाइन बंगी तयार होता है और आप चाहे तो इस पांच घर फिर दस चैन एकारा चैन दो गुली फिर एकारा चैन इस तरह से बना हुआ और इस टेप सेम ही है बस उसी को रिपीट करकर के यह डिजाइन बना रहे गया है तो दिखे इस तरह से फाइनल लुक दे रहा है अब हम इसे थोड़ा अलग सा लुक देते हैं तो इसमे अब कर्सक्राइब नगा है बस मैंने इसमे लरी एड़ कर सकते हैं तेख लेजीएगा मैंने ये लरी इस्तमाल कh hypothra कंण यहां अधर भी इस्तमाल कर सकते हैं तो आपको यहां पांदाब कैसा लगा हमने जोरू बताइएगा फिर मिलेंके में नेक स्च्टू्यू में नडि